हेलो गाइस, Multitech institute में आपका स्वागत है। आज मैं आपको प्रिंटर के प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा। जो हमारे पास HP का 319 मॉडल है, इसके अंदर प्रिंट देने पर क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको इसके अंदर क्लास के अंदर प्रैक्टिकल बताऊंगा। सबसे पहले प्रिंटर के अंदर पावर केबल लगाएंगे। पावर केबल लगाने के बाद 319 मॉडल के अंदर अब आप देख सकते हो कंप्लीट प्रोसेसिंग होने के बाद अगर आपके प्रिंटर में कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई पार्ट अगर इसका फिजिकली डैमेज होता है या कोई अदर इशू होते हैं, तो आपको इसके अंदर एरर कोड आ जाता है। अभी हमारा प्रिंटर कम्प्लीटली रेडी है। अब इसके अंदर हम पावर केबल लगाने के बाद इसमें USB cable लगाते हैं। USB cable लगाने के बाद हमने इसको कमांड दे दी है। अब आप देख सकते हो कि ये कंप्लीट पेपर भी इन नहीं कर रहा। ये आप देख सकते हो इसमें पेपर की लाइट ब्लिंक हो रही है प्रिंट देते टाइम। अब आप देख सकते हो हमारे प्रिंट के अंदर जो एक तो जो हमने टेस्ट पेज दिया है, इसके अंदर आपके ब्लू कलर के अंदर आपके लाइनिंग शेड्स आ रही हैं और ब्लैक के अंदर जो भी हमने प्रिंट दिया है इसके अंदर वर्ड थोड़े थोड़े बीच बीच में कट कट के और ब्रेक आ रहे हैं, कंप्लीट प्रिंट भी नहीं आया। अब इसको हम प्रैक्टिकल क्लास के अंदर इसको देखेंगे, ओपन करके हम चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, हेड में प्रॉब्लम है या इनकोडर में प्रॉब्लम है या फिर एयर में एयर आ रखी है पाइप के अंदर। ये आप देख सकते हो प्रिंट कितना ख़राब आ रहा है। अब हम सबसे पहले इसके स्क्रू ओपन कर लेते हैं। ये आपकी कंप्लीट कैरेज होती है। कैरेज के अंदर हम सारे धीरे धीरे एक एक बार सारे पार्ट्स चेक कर लेते हैं। ये हमारी इनकोडर को निकाल के हम चेक करते हैं। इनकोडर के आप देख सकते हो ये कंप्लीट एकदम ओके है। और उसके बाद हम ये देखिए आपको कंप्लीट दिख जाएगा, इसके अंदर ब्लैक कलर के जो पाइप है उसमें एयर आ रखी है, इस कारण आपका हेड तक ब्लैक प्रिंट नहीं पहुंच पा रहा। अब हम इसको एयर को रिमूव करने के लिए या तो हम इसका इंजेक्शन से भी एयर रिमूव कर सकते हैं, या तो फिर आप HP के अंदर एयर रिमूवर आता है, आप इसको एयर रिमूवर से भी आप इसको निकाल सकते हो। एयर रिमूवर को हल्का सा प्रेस करेंगे, इसको हल्का सा प्रेस करके कंप्लीट आराम आराम से, फिर इसके अंदर ये आपको 1 2 3 4 3 आपके कलर के हो गए और एक सेपरेट आपका ब्लैक का हो गया। इसके अंदर हम इसको कंप्लीट लगाएंगे।
ये आप देख सकते हो पाइप में जो एयर थी वो सारी की सारी एयर रिमूवर में आनी स्टार्ट हो चुकी है। प्रिंटर के अंदर कलर से रिलेटेड या प्रिंट से रिलेटेड आपका कलर परफेक्ट नहीं आ रहा, आपके प्रिंट में दिक्कत आ रही है, तो हमें सबसे इम्पोर्टेंट इनकोडर, डिकोडर, हेड और आपके पाइप के अंदर एयर और टैंक के अंदर आपको एयर चेक करनी होती है। और हेड के अंदर भी जो पॉइंट लगा रखे होते हैं उनको हमें कम्प्लीटली उनके ऊपर कार्बन आने के कारण प्रॉब्लम आती है, जिसे हम उसे साफ करते हैं। अब आप देख सकते हो यहाँ पर आपकी एयर पूरी ख़त्म हो चुकी है। अब हम उसके बाद फिर एक बार इसको प्रेस करते हैं, प्रेस करेंगे, एक बार फिर लगा लेते हैं ताकि जो थोड़ी बहुत एयर बची हुई है वो सारी की सारी कंप्लीट निकल जाए। पाइप की एयर निकालने के बाद अब हेड की एयर भी हम चेक कर लेते हैं। हेड की एयर निकालने के लिए आपके पास एयर किट होनी चाहिए। ये एयर जो आपके हेड के अंदर एयर आती है उसको निकालते हैं, इसमें एकदम परफेक्ट लगाएंगे, फिर उसके बाद इसके नीचे इंजेक्शन लगा के इसकी हेड में जो भी एयर होगी ना वो सारी की सारी हम निकाल लेंगे। जितने भी बबल आ रहे हैं ये आपकी एयर आ चुकी है इसके अंदर। अब हम इसको निकालते हैं। अब हम इसमें ऐसे ऐड कर देंगे, फिर दोबारा इसको लगाएंगे। अब इस पे ऐसे हम लगा के इसके स्प्रिंग को इसके लोक में फंसा के प्रेस कर देंगे। अब आप देख सकते हो कि थोड़ी बहुत एयर दोबारा आ गई है। ये थोड़ी बहुत एयर आपका प्रिंट निकालते निकालते आपका एयर सारी की सारी ख़त्म कंप्लीट हो जाएगी। अब इसके हम इनकोडर लगा लेते हैं। इनकोडर लगाते टाइम हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। इनकोडर के अंदर जो ब्लैक स्ट्रिप्स लाइन जा रही हैं वो आपके सेंसर के अंदर ही रहनी चाहिए, और अगर सेंसर से बाहर वो चली जाती है तो आपके कलर के अंदर फिर से प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर इनकोडर आपकी ख़राब होती है तो डिस्प्ले के ऊपर E3 का एरर आएगा, अगर आपका HP का प्रिंटर है तो। सबके एरर डिफरेंट डिफरेंट आते हैं।
अब हम इसके अंदर ऐसे ही पावर केबल लगा के पहले हम इसको चेक करते हैं कंप्लीट ये मूवमेंट हो रहा है या नहीं। पावर केबल लगाने के बाद 5-6 सेकंड बाद आपका प्रिंटर मूवमेंट होना स्टार्ट हो जाता है। अगर सपोज that वो मूवमेंट नहीं हो रहा या मूवमेंट के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है या वो आपका साउंड कर रहा है या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपका प्रिंटर रेडी नहीं होगा। अभी हमारा प्रिंटर एकदम कंप्लीट मूवमेंट होने के बाद रेडी हो चुका है। अब हम इसको ओपन के अंदर ही एक बार टेस्ट करके देखते हैं कि कलर के अंदर कोई चेंजेस हुए या कोई और प्रॉब्लम है, फिर हम आपको चेक करके इसी वीडियो में बताएंगे। अब आप देख सकते हो हमने कमांड दे दी है, पेपर इन हो भी चुका है। अब धीरे धीरे हमारा प्रिंट बनना स्टार्ट हो रहा है। अब आप देख सकते हो जो पहले प्रिंट आया था उससे काफ़ी ज़्यादा बेटर हो चुका है। अब आपका जो थोड़ी बहुत एयर थी वो साथ साथ प्रिंट करते करते आपकी सारी कंप्लीट एयर निकल जाएगी। हम 5-6 पेज की और कमांड देते हैं, फिर उसके बाद हमारा कंप्लीट प्रिंट आउट एकदम परफेक्ट आएगा। अगर आपका कोई भी प्रिंटर है, आप कोई भी Printer Repairing Course आप करना चाहते हो तो आप multitech को ज्वाइन कीजिए। multitech के अंदर आपको सारी क्लासेस प्रैक्टिकल बताई जाएंगी। अब आप कंप्लीट देख सकते हो कि हमारा प्रिंट एकदम परफेक्ट आया है। ये जो थोड़ी थोड़े जो वर्ड्स बीच बीच में से ब्रेक आ रहे हैं, आप 4-5 पेज कंटिन्यू निकालोगे तो उसके बाद आपको सारे के सारे जो वर्ड्स हैं कंप्लीट प्रॉपर आएंगे।
अब आप देख सकते हो इसमें कंप्लीट एकदम प्रिंट आना स्टार्ट हो चुका है। अब कोई भी आपके वर्ड बीच बीच में से ब्रेक नहीं हो रहे। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्रिंटर रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, अगर आपके प्रिंटर के अंदर कोई भी एरर आता है, अगर आपको एरर से रिलेटेड या प्रिंटर के अंदर फॉल्ट फाइंडिंग से रिलेटेड अगर कोई भी आपको क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Thank you so much.